चलिए बात करते हैं Nifty Bank Nifty की, इंडेक्स की। जितनी भी बातचीत मैं इंडेक्स की करता हूं वो करंट मंथ फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। जैसे मैं 31 मार्च 2022 के बाद कारोबार की बात कर रहा हूं। कल किसी ने मुझे कमेंट भी किया था कि Nifty और Bank Nifty के कौन से लेवल्स देते हैं आप, स्पॉट के होते हैं या फिर फ्यूचर वायदे के होते हैं। भैया आज तक मुझे ऐसा लगता है कम से कम 500 बार बता चुका हूं कि जो भी बातचीत मैं करता हूं वो करंट मंथ फ्यूचर की एक्सपायरी की बातचीत होती है। तो वीडियोस पूरे पूरे देखिए, हर एक शब्द में कुछ ना कुछ आप लोगों को मिलेगा, जानकारी मिलेगी, या फिर हो सकता है रिपीटेशन मिलेगा, या फिर हो सकता है आप लोगों को सिखाने के लिए बार बार बोल, बात बोली जा रही हो। जैसे मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूँ zero percent leverage, zero percent speculation, zero percent over trading करना है, तो जितनी बार आप सुनेंगे उतनी बार आप अपने जहन में बैठाएंगे, और जब तक उस जहन में नहीं बैठेगा तब तक आप उससे बाहर नहीं निकल सकते, क्योंकि ये एक एडिक्शन है। ट्रेडिंग करना एक एडिक्शन है, investing भी एडिक्शन है। investing की आदत डाल लोगे तो लाइफ भर सुकून, और ट्रेडिंग भी एक एडिक्शन है। तो जे, जे, जो जैसे वो एडिक्शन आप लोगों को बैठा हुआ है, वैसे मैं इंटेलिसिस की बातें बार बार रिपीट करके वो एडिक-, एडिक्टिव बनाना चाहता हूं, ताकि ये आपके जहन में बैठ जाए और आप लोग ये सब करने के पहले सोचो नहीं मेरा रूल कुछ और है। चलिए बात करता हूं Nifty Bank Nifty की। 16,340 का सपोर्ट लेवल लिया था, 16,445 का इसने लो पोस्ट किया है। 16,680 का रेजिस्टेंस लेवल लिया था, आज का हाई पोस्ट हुआ है 16,769 का, और मैजिकल फिगर लिया था 16,735 का, 16,880 का तीसरा रेजिस्टेंस था। और मैंने कहा था अगर मैजिकल फिगर के ऊपर रुकता है, टिकता है, मेरे ख्याल से हार्डली कुछ 5 या 10 मिनट ये रुका होगा बाजार मैजिकल फिगर के ऊपर, और कंफर्टेबली दिखा रहा था कि नहीं भैया मैं तो मैजिकल फिगर के नीचे टिक चुका हूं, और वहां से आया एक सेल ऑफ। तो मैजिकल फिगर को काटता है तो ही ये प्रोबेबिलिटी बताई थी कि 16,880 तक जा सकता है। लेकिन ये भी कहा था साथ में कि, अ, कल की जो थंबनेल लाइन थी उसमें ये बताया था कि 200 डेज मूविंग एवरेज को किस तरह से रिएक्ट करेगा। अगर इनकेस मैजिकल फिगर को काट भी दे तो ऊपर कहाँ तक जा सकता है और वापस से मैजिकल फिगर तक आ जाएगा। तो आज के मैजिकल फिगर के आधार पर अगर किसी ने कोई पुट बाय किया होगा तो उसको मुनाफा मिला होगा। कल के लिए पहला सपोर्ट सोलह छह सौ तीस, सोलह छह सौ तीस पहला सपोर्ट, सोलह हजार, सोलह हजार दो सौ पैंसठ दूसरा सपोर्ट, पहला रेजिस्टेंस सोलह पाँच सौ नब्बे और सोलह आठ सौ सत्तर। बात करेंगे Bank Nifty की। Bank Nifty का पहला सपोर्ट लिया था thirty, thirty five zero ninety का, आज का लो पोस्ट किया थर्टी फोर एट डबल वन का। रेजिस्टेंस लेवल लिया था थर्टी सिक्स सिक्स फिफ्टी का और thirty, thirty five six fifty का और थर्टी सिक्स वन एटी फाइव का। इसके बीच का इसने हाई पोस्ट किया है थर्टी फाइव एट सिक्सटी सेवन का, लेकिन ये भी ज़्यादा देर फर्स्ट रेजिस्टेंस के ऊपर रुक नहीं पाया। लो पोस्ट किया थर्टी फोर एट डबल वन का तीन बजे, तीन बजे और तीन बज के पंद्रह मिनट के बीच में। और आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की, जैसे ही वो मेरे ख्याल से within within a fraction of minute और विद इन टू थ्री मिनट्स के अंदर वो वापस से बाउंस बैक दे दिए थे मैजिकल अपने फर्स्ट जो सपोर्ट दिया था थर्टी फोर जीरो नाइन्टी का उसके ऊपर, यानी कि सिर्फ चमकाने के लिए एक सेल ऑफ आया था और वापस से एक्चुअली वो उसके आज के औकात के बाहर का बाजार चलने लगा था, तो वो पाँच मिनट के अंदर वो वापस अंदर आ गया। थर्टी फाइव जीरो फोर्टी वन की क्लोजिंग आई है और Nifty की क्लोजिंग सोलह हज़ार पाँच सौ पाँच की आई है। Nifty ने भी सोलह हज़ार चार सौ पैंतालीस का लो लगा के झटके में विद इन टू थ्री मिनट्स पाँच सौ पचास का रेट आ गया, सौ पॉइंट पाँच मिनट के अंदर बढ़े थे। तो अब बात करते हैं मैजिकल फिगर की। कल के लिए सपोर्ट वापस से बोल देता हूँ, Bank Nifty का सपोर्ट थर्टी फोर सेवन फोर्टी और थर्टी फोर फोर सेवेंटी। पहला रेजिस्टेंस थर्टी फाइव फाइव वन फाइव और दूसरा रेजिस्टेंस थर्टी फाइव एट सेवेंटी। बात करेंगे मैजिकल लेवल्स की। पहले तो मैजिकल फिगर्स होते क्या हैं वो समझ लीजिए, ये भी मैं हर वीडियो में कहता हूँ ताकि जहन में बैठ जाए मैजिकल फिगर। Intelisys का मैजिकल फिगर बोले तो वो हमें ट्रेंड बताता है। Intelisys का मैजिकल फिगर ऐसा लेवल होता है जिसके नीचे चलने पर बाजार होता है करेक्टिव फेज पे, जिसके ऊपर चलने पर बाजार होता है बुलिश फेज पे। अगर इसके ऊपर रुक भी जाए, टिक भी जाए, तो मुझे ऐसा लगता है ना कोई बड़ी भारी तेजी आएगी ना कोई बड़ी भारी मंदी आएगी। सोलह दो सौ को काटता है तो एक्सट्रीम लेवल में पंद्रह चार सौ पाँच तक आ सक, आ सकता है। ये मैं तीसरी बार बोल रहा हूँ अपने वीडियो में, लेकिन उसके लिए उसको सोलह दो सौ के लेवल को काटना पड़ेगा। ऊपर के बाजू का मैजिकल फिगर आज के लिए लिया था सोलह सात सौ पैंतीस का, वो मैजिकल फिगर हो चुका है सोलह सात सौ पच्चीस का। सोलह सात सौ पच्चीस को काटता है तो सोलह आठ सौ सत्तर तक जा सकता है। और एक्सट्रीम वे में कोई पॉजिटिव न्यूज आती है, बाजार रिएक्ट करते हैं तो सत्रह हजार तीन, इतने स्पेसिफिक लेवल देता हूं मैं। सत्रह हजार तीन का ऊपर के बाजू में सत्रह हजार तीन से वापस से एक सेल ऑफ आना चाहिए, ऐसा मुझे एक्सपेक्टेशन है कि वापस से मैजिकल फिगर अब उस समय देखेंगे मैजिकल फिगर किस तरह से बनता है। अगर आठ सौ का बन गया तो हो सकता है दो सौ पॉइंट तोड़े, सात सौ पचास का रहा तो हो सकता है ढाई सौ पॉइंट तोड़े, लेकिन मैजिकल फिगर के इर्द गिर्द घूमने वाला बाजार लग रहा है ये। नीचे के बाजू में सोलह दो सौ ना तोड़े, ऊपर के बाजू में मैजिकल फिगर तोड़ता है तो सत्रह हजार तीन तक का पोटेंशियल बना लेगा। और अगर कोई बढ़िया बहुत ही पॉजिटिव न्यूज आ जाती है, अभी यूपी के इलेक्शन है दस तारीख को उसका रिजल्ट आएगा, अगर वहां से कोई पॉजिटिव मोमेंटम क्रिएट होते हैं बाजार में तो सत्रह तीन सौ तक भी आ सकता है। तो दोनों बाजू के जगह खुली हुई है। इसके लिए मैं आप लोगों को शायद एक ऑप्शन ट्रेड दे सकता हूं, वो सोच रहा हूं आज दूं या कल दूं, चलिए आज ही दे देता हूं। सत्रह सोलह हजार पांच सौ का पुट, सत्रह हजार पांच सौ का पुट सेल करना है और सोलह सोलह हजार, सोलह हजार, सॉरी, पंद्रह हजार चार सौ का, पंद्रह हजार चार सौ का पुट सेल करना है जो कि एक सौ साठ के आसपास चल रहा है, और सत्रह हजार आठ सौ का कॉल सेल करना है जो कि सत्तर या पैंसठ के आसपास चल रहा है। तो मोटा माटी अगर ये दोनों सेल करते हैं आपको तो मार्जिन लगता है एक लाख रुपए, और मुनाफा अगर ना ही ये पंद्रह हजार चार सौ काटता है ना ही सत्रह हजार आठ सौ काटता है, तो मुझे ऐसा लगता है एक लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट में करीब करीब दस हजार रुपए कंफर्टेबली घर में आ सकते हैं। यह हालांकि मुझे कल देने का मन था, आज ही दे दिया मैंने आप लोगों को।
और थंबनेल की लाइन में लिखने का मन था, तो चलिए कोई बात नहीं। मैजिकल फिगर का क्लियरिटी है सत्रह सात सौ पच्चीस का मैजिकल फिगर Nifty का। Bank Nifty का मैजिकल फिगर आज लिया था थर्टी सिक्स ट्रिपल फाइव का, अब वो मैजिकल फिगर हो चुका है थर्टी सिक्स ट्रिपल फाइव का, कोई बदलाव नहीं है। तो जब तक मैजिकल फिगर के नीचे ट्रेड करा रहा है तब तक करेक्टिव फेज पे है बाजार। अंडरस्टैंडिंग को सिंपल रखिए। सत्रह हज़ार पाँच सौ का मैजिकल फिगर था, तब भी आप लोगों को इस मैजिकल फिगर नहीं बचाया कि तेजी नहीं करने दिया। आज वो मैजिकल फिगर करीब करीब 800 पॉइंट से टूट चुका है। मैजिकल फिगर हमें आसानी से बता देते हैं कि बाजार में करना क्या है। तो अगर आप लोगों को लगता है मैजिकल फिगर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस रखते हैं और आप लोगों को बचाने में मदद करते हैं तो अपने फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स के साथ शेयर करिए, ताकि वो भी मेरे द्वारा बताई हुई रणनीतियों को, लेवल्स को ध्यान में रखकर, समझकर ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकें, investing कर सकें और पैसा बना सकें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी सारी सोशल मीडिया के लिंक होती है, स्पेशली पब्लिक Telegram चैनल पे जरूर जुड़ जाइए ताकि आपके और मेरे बीच की कनेक्टिविटी बनी रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ कंपनियों के अकाउंट ओपनिंग के लिंक होते हैं, आप चाहें तो उन्हें क्लिक करके अपने अकाउंट ओपन कर सकते हैं और एग्जीक्यूट कर सकते हैं मेरी बताई हुई रणनीतियों को और पा सकते हैं कुछ एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स। उसके लिए आपको इंटेलिसिस के Customer Care में संपर्क करना होगा। ऊपर आई बटन में पास वीडियोस के लिंक होते हैं, उन्हें भी देखिए ताकि मार्केट की साइकोलॉजी समझ में आए। और कुछ videos, important special videos upload किए हुए हैं इन रिस्पेक्ट ऑफ कहाँ पर आप 2022 में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, उसके लिए एक वीडियो है। अगर आप Stocks में इन्वेस्ट करने, करना चाहते हैं और आपकी नज़र पेनी Stocks को ढूंढती है तो उसके लिए भी एक वीडियो है। और अगर आप stockmarket से डरते हैं, ना एफडी में जाना चाहते हैं, ना stockmarket में आना चाहते हैं, तो म्यूचुअल फंड के लिए भी एक बढ़िया वीडियो बनाया हुआ है, उन्हें देखिए और वहाँ पर इन्वेस्टमेंट जारी रखिए। Thank you so much for watching my video. जय हिंद, जय भारत।